नमस्कार, DNP Health में आपका स्वागत है वे न केवल घी और दूद ले रही हैं, बलकि गुड भी उनकी डायट में शामिल है आईए जानते हैं कि गर्भावस्ता के बाद शरीर की देखभाल के लिए करीना और उनकी डायटिशन क्या टिप्स दे रही है वजन बढ़ा लेकिन उन्होंने नहीं की चिंता देवो ने हाल ही में एक चर्चा के दोरान कहा, कि अपने बेटे के जन्म के दोरान उनका वजन बढ़ा लेकिन उन्होंने इसकी चिंता नहीं की, क्योंकि सबसे पहली प्राथमिक्ता उनकी संतान थी देबो ने कहा मैंने अपने बेटे तैमूर को काफी उर्जा और उत्साह के साथ जन्म दिया मैंने अपनी गर्भावस्था का आनंद लिया और माव और हुने वाली संतान के लिए लाबदायक पौश्टिक भोजन लिया मेरा वजन जरूर बढ़ा लेकिन मुझे यकीन था कि बाद में यह सामाने हो जाएगा लोह युक्ट पदार्थों को दे रही हैं प्राथमिक्ता बेबो की डायेटिशन रुजुता दिवेकर ने बताया कि अब ट्रेडमिल पर 30 से 40 मिनट चलने के अलावा करीना के भोजन में ऐसे पदार्थ शामिल हैं जो कि आईरन युक्ट हैं जैसे कि गुड़, नारेल के लड़ू, आदी इसके अलावा तिल की चिक्की, खिचडी, बाजरा की रोटी और प्रते दिन एक चमच घी और रोज रात को एक गलास दूद शामिल हैं ये सारे भोजन न केवल बेबो की उर्जा वापस ला रहे हैं बलकि त्वचा को भी चमकदार बना रहे हैं करीना की डायेटिशन ने कहा कि एक बड़ा कारण अमीनो अमल युक्त भोज पदार्थ डायेट में शामिल करना है और इसके अलावा रेशे युक्त पदार्थों का सेवन करना है व्यायाम करीना ने बताया कि पैदल चलना गर्भावस्था के बाद सबसे बहतर व्यायाम है इसके साथ कुछ छोटी मोटी योग क्रियाएं भी की जाएं तो बहतर है यह गर्भावस्था के दौरान बढ़े हुए वजन को घटाने का सबसे बहतर उपाय है भारती आहार का चैन करें करीना के अनुसार प्रसव के पस्चात, पस्चिमी या तातकालिक डायेट के बजाए भारती या खानपान पधती अधिक लाबदायक है और इसलिए वे घी, गुड, दाल, बाजरा और चावल को प्राथविक्ता दे रही है अपने शरीर को पूरा वक्त दे करीना ने बताया कि वे अपने शरीर को पुरानी अवस्था में लाने के लिए परियाप्त समय दे रही है नई माताओं को यह हालां कि ध्यान रखना चाहिए कि तेजी से गर्भावस्ता के बाद बढ़ा हुआ वजन कम करने का प्रायास नुकसान दे भी हो सकता है उमीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा ऐसी ही और वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना न भूलें